बिरसा मुंडा आंदोलन। यह आंदोलन झारखंड में सबसे अधिक संगठित और व्यापक माना जाता रहा है। इस आंदोलन के नायक बिरसा मुंडा को भगवान के अवतार रूप में मान्यता मिली है। मुंडा जनजाति भी अन्य जनजातियों की तरह कृषि और वनों पर निर्भर होकर अपनी परंपराओं, मान्यताओं को सहेज रही थी। यह जनजाति छोटानागपुर क्षेत्र की प्रमुख जनजातियों में से एक थी और इसके लोग कभी विवादों की सुर्खियां नहीं बने थे। शांतिपूर्ण जीवन व्यतीत करने वाले मुंडा लोग भी उत्पीड़न और अंग्रेजी लूटमार से बगावत पर उतरे। इनके विद्रोह का एक मुख्य कारण इनकी संस्कृति पर अन्य संस्कृतियों की परछाई का भी पड़ना था। कुछ आपसी मतभेद जो हर जाति जनजाति में पाए जाते हैं, मुंडा लोगों में भी रहते थे। इनका मेलजोल हिंदुओं से भी था और इसी कारण कुछ मुंडा हिंदू परंपराओं का अनुसरण भी करने लगे थे। मतभेदों के कारण कुछ मुंडा ईसाई मिशनरियों की ओर भी चले गए, जैसा कि छोटा नागपुर में जमींदार और राजाओं का शोषण चक्र चल रहा था, तो ये लोग भी उसकी चपेट में आ गए थे। इनकी जमीन को हड़पा जा रहा था और इन पर करों का बोझ भी बढ़ता जा रहा था। फलतः ऋण का जाल भी इनको अपने शिकंजे में जकड़ रहा था। न्याय व्यवस्था तो बस नाम मात्र के लिए रह गई थी और सबसे बड़ा झटका तो मुंडाओं को तब लगा जब आवश्यकता में न तो हिंदू मित्रों ने और न ही ईसाई मिशनरियों ने उनकी कोई सहायता की, जिनके कहने पर ये लोग अपने पारंपरिक नियमों से भी दूर हो गए थे। मुंडा लोग इन सब बातों से पूरी तरह हतोत्साहित हो चुके थे और अपने अस्तित्व की रक्षा के लिए चिंतातुर थे। ऐसे समय में बिरसा मुंडा नामक नौजवान मुंडा जनजाति के उत्थान का बीड़ा उठाकर आगे आया। उसका यह कहना था कि वह ईश्वर की आज्ञा और शक्ति लेकर मुंडाओं को उनके अधिकार और बाहरी शक्तियों से उन्हें आज़ाद कराने के लिए अवतार के रूप में आया है। इस युवक की वाणी में ओज था और इसमें तत्कालीन व्यवस्था पर चोट करने की क्षमता भी थी। जल्दी ही कुछ मुंडा युवक प्रभावित होकर उससे जुड़ गए। वह धार्मिक आख्यानों के माध्यम से लोगों में नवचेतना जागृत करता। इसी कारण वह छोटा नागपुर क्षेत्र में देवदूत की तरह माना जाने लगा। उसके विचारों में लगभग सभी विषयों पर मनन करने की क्षमता थी। वह सभाएं आयोजित कर लोगों को कुरीतियों से दूर रहने के लिए कहता, जीवन में निर्भरता को स्थान देने की बात कहता और साथ ही अपनी संगठन शक्ति का ज्ञान करने की बात कहता। उसके मित्रमंडल ने भी शीघ्र ही उसे लोगों के बीच ईश्वरीय शक्ति के रूप में स्थापित कर दिया। बिरसा मुंडा ने सन तक लगभग 6000 मुंडाओं को एकत्रित कर दिया। यह अब तक का सबसे बड़ा दल था। भले ही यह मिथक था, लेकिन बिरसा को भगवान का अवतार ही माना जाने लगा। उसने लोगों को अपने उद्देश्यों से अवगत कराया, जिन्होंने मुंडा जनजाति को नए ओज से भर दिया। उसके प्रमुख उद्देश्य इस प्रकार थे। अंग्रेज सरकार का पूरी तरह दमन कर देना, छोटानागपुर सहित सभी अन्य क्षेत्रों से दीकुओं को भगा देना, स्वतंत्र मुंडा राज्य की स्थापना करना। बिरसा मुंडा ने इन उद्देश्यों की प्राप्ति के लिए हिंसात्मक होने से भी गुरेज न करने का संदेश दिया। उसने सभी मुंडाओं को साहस के साथ इस धर्मयुद्ध में कूदने का आह्वान किया और योजना बनाकर साहूकारों, जमींदारों, मिशनरियों तथा दीकुओं आदि पर हमला कर दिया। हमला जोरदार था, लेकिन शासन व्यवस्था हैट साथ इसे उतना सफल नहीं होने दिया जितना सफल होने की बिरसा ने आशा की थी। उसे रांची में कंपनी सेना द्वारा गिरफ्तार कर लिया गया, लेकिन कुछ दिनों बाद उसे मुक्ति भी मिल गई और वह फिर से अपने दल में आ मिला। इस बार बिरसा मुंडा ने अपनी योजना को भली भांति सुदृढ़ रूप दिया और 25 दिसंबर अठारह सौ सत्तानवे को, जब क्रिसमस का दिन था तथा ईसाई लोग इस दिन जश्न मनाने वाले थे, हमले के लिए चुना। इस हमले में अधिक से अधिक ईसाइयों को मौत के घाट उतारने का संकल्प लिया गया। निश्चित दिन मुंडा विद्रोहियों ने चारों ओर हाहाकार मचा दिया और जश्न में डूबे ईसाइयों तथा उन मुंडाओं को मार दिया गया जो ईसाई धर्म अपना चुके थे। यह एक बड़ा नरसंहार था जिसने ब्रिटिश शासन को झकझोर कर रख दिया। स्थानीय पुलिस बल भी इस मुंडा विद्रोह का शिकार हुआ। चारों ओर त्राहित्राही मच गई। तब कंपनी ने रांची से सेना भेजी और निर्दयतापूर्वक इस विद्रोह को दबाया गया। बिरसा मुंडा और उसके साथी गया मुंडा को गिरफ्तार कर जेल भेज दिया गया। जेल में रहते हुए कुछ असाध्य बीमारियों और समुचित उपचार के अभाव में बिरसा मुंडा की मृत्यु हो गई। वहीं कंपनी के लिए यह विद्रोह एक सबक जैसा साबित हुआ। उसने अपनी नीतियों में बदलाव किया। अंग्रेजों ने भूमि अधिकार संबंधी नए नियम बनाए और काश्तकारी अधिनियम के अंतर्गत पहली बार मुंडारी खूंटकारी व्यवस्था को लागू किया गया। प्रशासनिक सुविधाओं को और भी बेहतर बनाया गया। आदिवासियों के दिलों से प्रशासन के प्रति घृणा को समाप्त करने का प्रयास किया गया। सन 1908 में गुमला अनुमंडल बनाया गया, जबकि खूंटी को सन 1905 में ही अनुमंडल बना दिया गया था। यह प्रशासन व आदिवासियों के बीच विश्वास बहाल करने के प्रयास थे। बिरसा आंदोलन सही मायनों में एक सफल आंदोलन कहा जाता है।
इसने जनजातियों में आत्मसम्मान, अधिकारों की रक्षा, धार्मिकता की रक्षा जागृत करने के साथ ही इन्हें रूढ़ियों अंधविश्वासों से दूर रहने की प्रेरणा भी दी। इसी आंदोलन ने अंग्रेज सरकार को जनजातियों के प्रति संवेदनशील रहने को विवश किया। बिरसा मुंडा ने अपने अल्प जीवन में लोगों को जागृत कर दिया था और आज भी उसे भगवान बिरसा मुंडा के रूप में याद किया जाता है।
Central figure, बिरसा मुंडा. Considered an incarnation of God. Championed the rights of the Munda tribe. Fought against exploitation by landlords, missionaries, and British authorities. Focused on preserving Munda culture and traditions. Causes of the movement. Exploitation by British authorities, landlords, and missionaries. Economic oppression and land grabbing. Cultural marginalization and imposition of foreign beliefs. Social injustices and discrimination. Key objectives of Birsa Munda. Overthrow British rule and establish self-governance. Drive out Dikus, outsiders, from tribal lands. Establish a sovereign Munda state. Strategies and actions. Mobilizing Munda youth and masses. Advocating through religious narratives. Organizing gatherings and spreading awareness. Encouraging resistance against oppressive forces. Impact and legacy. Massive mobilization of Munda people. Elevation of self-esteem and assertion of rights. Influence on British policies and administration. Continuation of Birsa Munda's legacy in tribal consciousness. End of the movement. Birsa Munda's capture and subsequent death in prison. Subsequent reforms and administrative changes by the British. Establishment of administrative units like Gumla and Khunti. Continuing reverence for Birsa Munda as a deity and symbol of resistance. Who was considered the central figure of the Birsa Munda movement? Birsa Munda. What were the primary objectives of Birsa Munda during the movement? Overthrow British rule. Drive out Dikus, outsiders, from tribal lands. Establish a sovereign Munda state. What were the main causes that led to the Birsa Munda movement? Exploitation by British authorities, landlords, and missionaries. Economic oppression and land grabbing. Cultural marginalization and imposition of foreign beliefs. Social injustices and discrimination. What strategies did Birsa Munda employ during the movement? Mobilizing Munda youth and masses. Advocating through religious narratives. Organizing gatherings and spreading awareness.
Encouraging resistance against oppressive forces. What was the impact and legacy of the Birsa Munda movement? Massive mobilization of Munda people. Elevation of self-esteem and assertion of rights. Influence on British policies and administration. Continuing reverence for Birsa Munda as a deity and symbol of resistance. How did the Birsa Munda movement come to an end? Birsa Munda's capture and subsequent death in prison. Subsequent reforms and administrative changes by the British. Establishment of administrative units like Gumla and Khunti. Continuing reverence for Birsa Munda as a deity and symbol of resistance.